नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर फोर रिजल्ट की सीरीज चल रही है तो उसके अंदर कल Ircon International Ltd का क्वार्टर फोर रिजल्ट कल ही आया था। रिजल्ट कैसा है, आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो हम बात करें Ircon International Ltd के, तो कंपनी एक पीएसयू कंपनी है, रेलवे मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है, क्योंकि रेलवे रेलवे मिनिस्ट्री के अंडर तीन चार कंपनियां काम करती है, जिसमें से Ircon इंटरनेशनल भी है। तो बेसिकली कंपनी का काम क्या है, कंपनी कंपनी किसके काम करती है देख सकते हैं आप। ये कंपनी रेलवे के हाईवेज, ब्रिज बनाना, बिल्डिंग बनाना, इलेक्ट्रिक और मैकेनिकल अदर काम करती है, चाहे डोमेस्टिक और इंटरनेशनल। तो बेसिकली Ircon इंटरनेशनल का काम है जो आउट ऑफ india अलग अलग देशों के अंदर जो कंस्ट्रक्शन काम होता है, रेलवे का काम होता है, उसके लिए ये लोग बीट करते हैं, उसके उनके प्रोजेक्ट लेते हैं। तो कंपनी का काम है डोमेस्टिक भी और इंटरनेशनल भी है। तो मैकेनिकल भी काम करते हैं कंपनी और कंस्ट्रक्शन के अंदर कंपनी ऑलरेडी काम करती है। तो देखिए ज़्यादा आप एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं है, तो चलते चल समझते हैं इसका क्वार्टर फोर रिजल्ट कैसा रहा और आगे trading सेशन कैसे रहने वाला उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो आप देखिए 27 मई 2022 इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया था 27 मई 2022। तो कल के दिन इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया था। तो कल के दिन कंपनी की तरफ से अनाउंसमेंट देखने को मिली है, जीरो पॉइंट पैंसठ पैसे का डिविडेंड दिया, दिया गया दो रुपये की फेस वैल्यू पे। अब देखिए रिजल्ट आया था तीन बज के पंद्रह मिनट पर आउटकम हुआ था, यानी बाजार बंद होते होते कल के दिन इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट अपडेट हो चुका था। बट पूरी अपडेशन हमारे को शाम का सात बजे के बाद मिली थी। तो अब देखते हैं इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट के अर्निंग किस में है, वो करोड़ के अंदर है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट कैसा रहा। तो Ircon International Limited NSE BSE दोनों पर रजिस्टर्ड है कंपनी। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप है तीन हज़ार सात सौ एक करोड़ रुपए का, stock पे चला इसका छः पॉइंट पच्चीस पैसे का और रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका चौदह परसेंट का है। बुक वैल्यू इसके उनचास रुपये छः पैसे की है। रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका तेरह पॉइंट वन परसेंट का है। डिविडेंड अभी तक कंपनी ने दिया आपको पाँच पॉइंट सत्तानवे परसेंट का और फेस वैल्यू इसका दो रुपये का। देखिए अगर आपने शेयर को होल्ड भी करा तो आपको कोई गवाह नहीं होगा, शेयर बढ़ेगा बस, साथ साथ कंपनी तरफ से आपको डिविडेंड भी मिल रहा है। देख सकते हैं आपको अभी तक कंपनी ने पाँच रुपये सत्तानवे सत्तानवे परसेंट का डिविडेंड दे चुकी है। अब देखिए इसका stock ट्रेड करा zero point ninety seven percent book value के अकॉर्डिंग और क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे देने की बात करिए और कंपनी की तरफ से जो डिविडेंड पे आउट रखा गया अभी तक तीस पॉइंट इक्यासी परसेंट का डिविडेंड भी दिया गया अभी तक। अब कैसा रहा इसका क्वार्टर फोर रिजल्ट वो समझते हैं। तो मार्च 2022 इस क्वार्टर में सेल हुई है कंपनी की टोटल दो हज़ार नौ सौ तिरपन करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट आया एक सौ पिचासी करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट निकल आया दो सौ बयालीस करोड़ रुपए का, अर्निंग पर शेयर निकल के आया दो पॉइंट सत्तावन का। लास्ट क्वार्टर सेल थी दिसंबर 2021, तो लास्ट क्वार्टर सेल थी एक हज़ार सात सौ।
बासठ, वो बढ़ के ये दो हज़ार नौ सौ तिरपन करोड़। ऑपरेशन प्रॉफिट एक सौ तिरपन से बढ़ के हुआ है एक सौ पिचासी करोड़ का हुआ है। नेट प्रॉफिट एक सौ छत्तीस से बढ़ के दो सौ बयालीस करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर वन पॉइंट चौवालीस से बढ़ के दो पॉइंट सत्तावन हुआ है। तो ये बढ़त देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर में अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल, मिल रही है। जैसे सकते हैं नेट प्रॉफिट एक सौ छत्तीस से बढ़ के दो सौ बयालीस हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी वन पॉइंट चौवालीस से बढ़ के दो पॉइंट सत्तावन हुआ। ये भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर वाइज। अब लास्ट ईयर से कंपेयर के अंदर लास्ट ईयर मार्च दो हज़ार इक्कीस, तो लास्ट ईयर सेल थी दो हज़ार चार सौ बाईस करोड़, वो बढ़ के हुए दो हज़ार नौ सौ तिरपन करोड़। ऑपरेशन प्रॉफिट एक सौ निन्यानवे था, वो घट के हुए एक सौ पिचासी हुआ है। नेट प्रॉफिट एक सौ सत्तर से बढ़ के सीधा दो सौ बयालीस करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर एक पॉइंट इक्यासी से बढ़ के सीधा दो पॉइंट सत्तावन हुआ। तो आप देख सकते हैं net profit earning per share के अंदर अच्छी खासी बढ़ाता है, साथ ही सेल में बढ़ाता है year year by quarter quarter by. तो कंपनी का जो रिजल्ट है वो अच्छा है, अनुमान के अकॉर्डिंग आया, ज़्यादा खराब नहीं है, बट अच्छा है रिजल्ट। इस रिजल्ट का इंपैक्ट आपको मंडे के दिन देखने को मिलेगा, क्योंकि अब शेयर में होगी तेजी। तेजी कितनी हुई है थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो पहले चलते हैं हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं। देखेंगे दिसंबर क्वार्टर के अंदर प्रमोटर होल्डिंग तिहत्तर पॉइंट अठारह थी, वो सेम इस क्वार्टर में भी सेम है। साथ ही साथ एफ I S की होल्डिंग दो पॉइंट उनचास थी, वो घट के दो पॉइंट तेईस हो चुकी है। और डी I S की होल्डिंग जीरो पॉइंट एटी नाइन थी, वो बढ़ के वन हो चुकी है। अब पब्लिक की होल्डिंग तेईस पॉइंट अट्ठावन है। तो ये इंपैक्ट देखने को मिला है कि एफ I S ने अपनी होल्डिंग घटाई है, बट डी I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ा दी है। बाकी प्रमोटर की होल्डिंग सेम है इस क्वार्टर में। अब रिजल्ट आते आते के संगी रिजल्ट जब आया था मार्केट ओपन में ही आ चुका था, दस मिनट बचे थे मार्केट बंद होने में, तो रिजल्ट आते समय ही शेयर दो परसेंट की तेजी लगा के बंद हो चुका था फ्राइडे के दिन। ओपन होता है उनतालीस रुपये तीस पैसे पे, हाई मारा उनतालीस रुपये साठ पैसे का, लो मारा इसने उनतालीस रुपये का। फिफ्टी टू हाई इसका तिरपन रुपये चालीस पैसे का, फिफ्टी टू लो इसका अड़तीस रुपये पाँच पैसे का। पाँच दिन के अंदर तक इसने जीरो पॉइंट छिहत्तर परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। वन मंथ के अंदर साढ़े चार परसेंट की गिरावट, सिक्स मंथ के अंदर बारह परसेंट साढ़े बारह परसेंट की गिरावट, ईयर टू डेट के अंदर तेरह परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। यानी गिरावट पे गिरावट, शेयर ने काफ़ी गिरावट दिखा चुका है। और आप देख सकते हैं अपने फिफ्टी टू लो के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। अब आपको इसमें करना क्या है, देखिए रिजल्ट तो खराब नहीं है, रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। और रिजल्ट का इम्पैक्ट देखना, शेयर एक अप ट्रेंडिंग के टाइम से फिफ्टी टू हाई लगाने के बाद से शेयर धीरे धीरे गिरावट की तरफ जा चुका था, बट अब रिजल्ट का इम्पैक्ट देखने को मिलेगा आपको मंडे के दिन। और देखिए ओवर सेल बहुत जोन में जा रहा था आरएसआई के अकॉर्डिंग शेयर, बट रिबाउंड हुआ शेयर, डबल बॉटम बना के शेयर ने रिकवर करा, यानी 52 लो बना के फिर से रिकवर करा शेयर ने। तो आप देखिए आपको करना क्या है इसके अंदर, आपके पास है तो होल्ड रखिए, और अगर इसमें आप फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं तो अड़तीस रुपये के स्टॉप से बाय करिए। अब ये मुझे लगता है जल्दी आपको तिरालीस रुपये के ऊपर ट्रेड करता नजर आएगा, और जब ये तिरालीस रुपये का लेवल ब्रेक करेगा तो इसमें न्यू हाइज देखने को मिलेंगे, क्योंकि शेयर के अंदर जितनी खराब होता वो हो चुका है। अब शेयर रिबाउंड हुआ है और रिजल्ट का इम्पैक्ट भी है, तो आप तो आपको इसको होल्ड करना है और तिरालीस पैंतालीस रुपये के पहले इसमें प्रॉफिट बुकिंग बिल्कुल नहीं करना आपको। फ्रेश एंट्री करनी है अड़तीस रुपये के लेवल पे सब बाय करिए, तिरालीस पैंतालीस के बीच आप इसमें एग्जिट कर सकते हैं, उससे पहले आप इसमें एग्जिट करने के बिल्कुल मत सोचिएगा और इसे होल्ड रखिए। रिजल्ट अच्छा है, रिजल्ट का इम्पैक्ट मंडे के दिन आपको देखने को मिलेगा। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.